एक्जांपल नंबर सेवन आपके दे रखा है एस सम आप 10,000 इस बाउड एक मलब आपने उधार लिया यह उधार लिया वाद धन बोलते हैं आपके दस तजार रोपे 10,000 रुपी और रेट ऑप इंट्रेस्ट आपके दे रखा है 15% पर एनम आपके दे रखा है के लिए 2d muita in time हमने संपेटे करना है थो साल के लिए 2 अपको कीतना को पे करना है वो भी आपको लेना है ढुन को हमारी पास है पूछ यह प appliesunts पंड़ shift कितने टाइम के लिए लिया, आपने लिया है two year के लिए और क्या rate of interest है, तो rate of interest दें रहा है आपके 15% और हमें find करना है simple interest find करना है, simple interest find करना है इसको बोलते है si simple interest, formula क्या है find करने का ptr अपन 100 यह formula है, कि मतलब होता है प्रिंसिपल जो दे रहा है आपके 10,000 ताइम आपके पास दे रहा है तू यह का और रेट हमारे पास दे रहे कि यह 15 अपॉन मैं हंड्रेट कि टू जिरो से टू जिरो कैंसे रहों मुल्टिप्लाइए तो 15 तू जा 30 अंड्रेड इंटू 30 करेंगे तो यह होता है आपके 3,000 रुपीज अब हमें aad करना है amount का मतलब का होता इमाउंट मतलब होता इसमें interest हें मतलब principle प्लस सिंपल इंट्रेस्ट या compound interest मतल純 जितना आप में उधार लिया और छिष्याद बना दोनों को मिला कर तो यहां पर देखो हमारे पास टोटल प्रिंसिपल था आप 15,000 10,000 और साथ में सिंपल इंट्रेस्ट दो है वो आया थे आपके 3000 दोनों को मिला कर टोटल कितना पे हुआ तो है 13,000 यह आगया आपके एक एमांट यह एक जंबल नम्बर एक आपके देरका है फाइंट इस एक फाइंट इस पारिकम पास प्रिंसिपल देरका है आपके 12,600 ताइम हमारे पास देरका है वो यह का और रेट हमारे पास देरकी है 10% हमें और में पाइंड करना तो फर्मूला आपको आणा चाहिए च पर्मूला क्या होता है आपके प्रिंसिपल इन्टू वन प्लस आर अपॉन अंड्रेड की पावर आजाएगी आपके टाइए और माइनस कर देंगे यहां पर हम प्रिंसिपल यह फॉर्मूला है कंपॉउड इंट्रेस्ट करने का फॉर्मूला है फॉर्मूला यहाद है वैल्यू पूट करेंगे यह स्वॉल करेंगे हो जाएगा प्रिंसिपल देखा है आपके 12,1600 अगर यह फॉर्मूल यह फॉट करेंगे फिर वह माइनस करेंगे तो पहले यह फॉर्मूला आका 12,1600 अगर यह तो यह भी ऑंड्रेड प्लस टेल गले लिए तो इसी नमबर में यह नमबर एड़ बंड लोगती होता है आपके 110 अपॉन वान का यह अंग्रेड है यह भी हंग्रेड और पावर धेर प्रफ्ट क्टू इसको शुल करने के बाद में आपको यह वाला नंबर माइड़स ने यहां पर लेता हूं एप अब इस्वेर लगावा है तो बतलत तू ताइम है यही चीज आपके टू टाइम है यहां पर वन टाइम और यहां पर आपके टू टाइम माईनस है आपके 12 से पहले इसको कंप्लीट सॉल करें हैं देखो 0 से 0 — 0 और 2 0 से 20 से तो ही आया है आपके 126 in2 किसको इसको ऐसे मल्रप्लाइ कर दू एल्ग लग ऐसे मल्रप्लाइ गी कर सकते है लिसक्ष्ष्ट्या भी कर सकते हो उन्या तो नंषके यह तो अत्लौ पारणस पार दशुस्थ 282 plus 1 होता है 3 फिर होता है 1 into 11 minus 12 6 W 11 से multiply करना जोड़ा कीजी रहता है यहां करेंगे 11 से multiply पहला आएगा यह 6 6 और 8 14 1 बचेगा 11 plus 1 12 1 बचेगा और 1 plus 3 1 plus 4 आजाएगा और लाशन बचाएगा आपके 1 plus 3 plus 1 करेंगे तो फाइब लाशन वन आपके हैं लिव शिक्स बचाएग एटी एट प्लस इस वता है आपके 94 9 बचेगा 33 9 42 4 बचेगा 11 or 450 अब यह वाला हमें माइनस करना है 46 46 अब यहां पर देखो 12 में 6 जाएगा तो 6 होगा 4 में से 2 जाएगा तब 2 होगा अग यह आजाएगा इतना इस एक्जम्पल नमर नाइन आपके देर का है नमर पूचा अब पूचा है यह पर सुदाना है जबी भी में आपके आजी की की पूचे अब्स्टीन पूचा के बात का पूचा है यहां पर कूचा है आप्को बात का वेल्युचा हो हुआ पहले का वेल्योता है उसको मोलते हैं फीजीरो यहां पले हम पॉपुलेशन पॉपुलेशन इन पॉपुलेशन इन 1997 जिसको मोलते हैं फीजीरो वह हमारे पास है यहां पर 5% पर एनम इंक्रीज हुआ है यहां पर हमारे पास जो रेट है यह वो है आपके 5% पर एनम इंक्रीज हुआ यह इंक्रीज हुआ है अब हमें 2000 की हमें पोपुलेशन निकाल ली यहां पर हम निकालना है हमें क्या फाइंड करना है हमें फाइंड करना है फाइंड लेशन in 2000 और हो अग्ले साल की वेड़ा आगे का किटना इसमा आता है आपके पीवन कहते है इसमें क्य क्हा दना है same रिप इंटरेश्ट की तरह ही फाइंड़ टन से दिकंसा पड़ोंड का या पो लेना सब्सक्राइब करते हैं तॉना की हो जाएगा अगर आपको यहां पर पर फैर्मुला या हो C फर्मूला प्लस आर अपन हंडर्ड तीन पावर आना यहां पर यह फोर्मूल्हुला है फाइन करने की अब पीवन मतलब बात का वालुश पीज़ी लुट इसनल मतलब पहले का वैलब जिरो पहले आता है तो पहले का भीए यहां पी वन तो हमें फाइंड करना है पहले का वेल्यू वो दे रखा आपके 20,000 वन प्लस आर आर जो है आपके 5 अपको 100 और दो रेट है वो दे रखा है आपके 5 तो स्वाल करें सिंपल का ज्यान रखना है आपके 20,000 इंटू अब यहांपर टाइम कितना है रहे टाइम थीन साल का है रेट पर रहे रहे तो अब देखो यह अंड्रेड तो यह भी हंड्रेड प्लस 5 निगे दिए आएगा आपके 105 अपोन पर यहां पर पावर आएगी आपके अब P1 हमें find करना है, तो 20,000 को multiply करेंगे, यह वाला value आएगा 3 time आए, 105 upon 100, 105 upon 100, 105 upon 100, अब कटे जो कार सकते हो, यह सा कुछ नहीं है, देखो, साइट का दिवेड आता है, 21 time, 20 time, 21 time, 20 time, जैसा देखो, सिंपल सा है, देखो, ध्यान देना भई, यह 20 से, देखो, पहले जिरो कार देते हमें आप, तो, जिरो से टू जिरो कैंसल, and 2 0 से 2 0 कैंसल, and 2 से 2 कैंसल, हमारे पास बचाया, वो आपको लिखना, जैको हमारे पास नहीं चाहिए बचावा, 105, इसको इससे मल्टिप्लाई करते हैं, ताता है, 441, अब वोन में, अब वोनों को आपसमें मल्टिप्लाई करें, करो मल्टिप्लाई, इनको आपसमें गुणा करेंगे, तो यह आएगा, 43305, पता दो कर देंगे, आदा करना पड़ेगा, 46 का आदा तेविस, और यहाँ पर आएगा, आपके, 105 है ना, तो वहाँ देगा, वन, फाइफ, फिर आपके, पॉइंट पाइप आता है, लेकिन, पाइंट पाइफ बन आजा रहते, कि तो होता नहीं, तो हम यह वाला भी कह सकते है, और चाहो तो इसमें, वन, आप एक्स्ट्रा एड भी कर सकते हैं, नहीं तो यही रहना जो, एक्जम्बल नमबर 10 आपके नेरका है, एक टीवी है, जो 21,000 में आपने परचेज किया, आफ्टर वन येर, वैल्यू हो गया है, आपके डेप्रिशेशन हो गया है, 5%, तो बताना है कि एक साल बार उसका वैल्यू क्या होगा, तो यहां पर जेको, टीवी का जो प्राइज है, प्राइज ऑफ टीवी, वो दे रहा है, आपके 21,000, और हमारे पास लगावा है, डेप दे रहे हैं, अब हमें, एक ताल बाद गरें, फैल आगैवर और यह फीड्रेशर में पाइंट करता। तो दोगो, डेप्रिशन कितना है, कि अपके 5% ऐफ यह सो, यह लेट है वह रोगना मतलब होता है वैल्यू को कम करना वैल्यू का मतलब माइनस में होना 5% वैल्यू माइनस हुआ है तो 5% वैल्यू मैं आप स्टॉल करेंगे देगो 5% एह अन्डरेड लगेगा और मतलब मुल्टिप्लाइए और यहां पर है आपके 21,000 तू जिरो से टू जिरो कैंसे इन दोनों का आप उसमें मल्टिप्लाइ करेंगे 2150 जा वता है 105 और यह जीरो का जीरो मतलब एक साल के अंदर वन येर के अंदर इतना वैल्यू कम हो जाएगा तो अब आपको बताना है टीवी का जो वैल्यू है वैल्यू और टीवी आफ्टर वरियर एक साल के बार टीवी का वैल्यू क्या होगा तो इतने रुपे कम हो जाएगे पहले कितना था आपके 21000 और कितना कम हो गया है 1050 करो माइनस जैसे ही माइनस करते हैं यह आता है 9950 यह आ जाएगा इसता निव वैल्यू इस साल का एक साइ 7.3 कोशन नमर वन दे रखाव तो पॉपुलेशन ओप पैलेस इंक्रीज फिप्टी फोर थाउजन इन 2003 यहां पर देखो इतनी पॉपुलेशन है 54000 और इंक्रीज हो रही है कितनी इंक्रीज हो रही है फाइप परसेंट पर एनम इंक्रीज हो रहा है तो बताना है करना है घृध सामर करना तू थाउजन होगा तू-स फाय्ट में कितना होगा है ऎहां पर पॉपॲेशन 2003 mean कितना फेले हम वो मों लेते हैं यहां पर पर लिखते हम फेले both collectayan in 2003 वह आपके देर का है 54,000 अब हर बार क्या हो रहा है 5% का इंक्रीज हो रहा है 5% प्रोप्लेशन बढ़ रहा है तो इंक्रीज कितना हो रहा है इंक्रीज हो रहा है आपके 5% अब यहां पर दो इस्तति है 2001 का भी फाइंड करना है 2003 का भी फाइंड करना है यहां पर पहले फाइंड करेंगे फर्स्त पॉइंट यहां पर हम फाइंड करने वाल हैं पॉपवियर्ट हण कना 2001 की तो हमें फाइंड करना है फोपुलेशन को इन-2 तू थाउजें और यह अमै agreeing कर दो इदर हमें क्या फाइंड करना है Four core in 2005 में कितना है वो हमें find करते हैं अब यहां पर दखो इन दोनों को compare करते हैं तो यह आपके बाद का value है और यह आपके पहले का value है मतलब 3 तो चला गया 1 का फाइंड करना पिछला फाइंड करना आपको तो जो टाइम पहले का है उसको लेते हैं पी 0 इसको हम बोलेंगे दी जीरु और जो बाद का time है after time है उसको हम बोलते है P1 तो यह है आपके before time और यह है after time तो यहाँ पर P0 find करना है P1 आपके given है और इधर वाले में क्या देरगा देखो 3 का देरगा है 5 का find करना है मतलब बाद का find करना है मतलब यह बाद का value है मतलब P1 है और यह आपका हो जाएगा P0 तो यह आपको check करना है 0 कौन सा है 1 कौन सा है तो जो time पहले आया उसको 0 बोलेंगे जो time बाद में आएगा उसको 1 बोलेंगे इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है जैसे यहां पर भी है तो जो time आपके पहले का उसको 0 बोलेंगे जो time बाद का उसको P1 बोलेंगे इस चीज़ का आपको इसमें ध्यान रखना अब time देखो तो यहां पर देखो 1 to 3 total 2 year का time हमें find करना है population find करनी है 1 में कितना होगा और fight में कितना होगा तो formula इसका आना चाहिए आपको formula क्या देखो बताएं आप P1 is equal to होता है P0 into 1 plus R upon 100 power time यह formula है अब यह formula दोनों तरफ काम आएगा यह आपके इधर भी काम आने वाला है और यह आपके इधर भी काम आने वाला है दोनों साइड आपके यह formula काम आने वाला है तरफ सब्सक्राइब क्या अगरता है वो P1 P1 हमारे पास दे रहा है 54,000 और P0 हमें क्या करना है फाइंड करना मत्त पीफोर टाइड फाइंड करना है 1 plus R कितना है आपके R हमारे पास है 5% तो ताइम है वो दे रहा है आपके तो यहर का टाइम सेम चीज़ इदर हमें P1 इसमें फाइंड करना है और यह है आपका 54,000 1 plus R जो है R आपके दे रहा है 5 upon 100 और टाइम जो है वो दे रहा है आपके टू यहर अब यहां पर सिंपल सा ध्यान रखना है आपको जैसे यह हमारे पास है 54,000 और यह आपका पीजिरो अब देखो यह अंड्रेड है यह भी अंड्रेड है अंड्रेड प्लस फाइप करेंगे तो होता है 105 होता है यहां पर हम लिखने वाले है 105 यह पॉन फाइब अपोन अंड्रेड और यह आपके टू टाइम लिखना है अब यहां पर यह मैसे करने वाले हैं पीवन तो हमें फाइंड करना है 54,000 अब यहां पर यह अंड्रेड तो यह भी अंड्रेड प्लस फाइब करेंगे तो यह होता है आपके 105 अपोन 100 और यह आपके कितनी बार है तू टाइम है इसमें इधर वैल्यू है इसको इधर लेके आएंगे लिए उल्टे हो जाएंगे मतलब यह वैल्यू और इदर आते है तो नंबर उल्टे हो जाते हैं अब जो कट्रा है वो कार देंगे आप रहें इसमें डिवैट जाता ह है आपके 21 टाइम इधर जाता है आपके 20 टाइम फिर आपसे 21 टाइम और यह जाता है 20 अब यह नंबर इदर आएंगे उल्टा हो जाए है हमें यहां पर लेना है पी जीरो लेना है यह है आपका 54,000 इंटू यह आएगा इतर उल्टा हो जाए मतलब 20 अपॉन 21 इंटू 20 अपॉन 21 लंबर आजाए उल्टे है अब स्वाल करेंगे इसको पहले सर आएगा आपके पहले इंको मुल्टिप्लाय कर जाते हैं तो इनको मुल्टिप्लाय करेंगे इसको मुल्टिप्लाय करते हैं तो 54 को 4 से मुल्टिप्लाय करेंगे कितना आएगा जीरो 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 पाइप टाइम जीरो है 1 2 3 4 5 टाइम 0 2 2 4 हो गया 4 4 16 1 4 5 20 प्लस 1 होता है 21 और इसमें आपको डिवाइट करना है इन दोनों का मुल्टिप्लाय जो होता है 441 वह आएगा वह आपको लिखना है अभी कराएंगे इसको पहले हम बो लेते है 2 0 से 2 0 पहले आप ऐसा करो 20 से कार दो यह जाएगा 20 टाइम यह जाएगा 21 यह जाएगा 21 यह जाएगा 23 दोनमें 55 का डिवैट आता है अब यहां पर तो जिरो से 20 कैंसे पेवन का पीवन अब तू का इंदॉल का इए करते हैं तू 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 तका इन एवाला पॉर का इंद दिजर्गिनुक है पर हेले जायेगा आपके वन तैम बज गया जायेगा त्रkov कीषट ए इंटू यह वाला 441 अब दोनों को जैसे आप multiply करोगे तो आपका answer आजाए इधर भी करना है और इधर भी करना है अब यह divide आपको करना है तो simple है 216 अब यह आपको divide आपको करना है तो यह आएगा आपके 48979.5 इसको हम यहाँ पर 48980 भी किया सकते हैं इतना population होगा क्योंकि परसन कभी point में होता नहीं तो जैसे 5 से ज़्यादा आएगा तो एक परसन और ले लेगे अब आते हैं यहाँ पर इनको अगर मैं multiply करता हूं 135 को multiply करना है 441 से तो यह होता है आपके 59 535 अपने इसदाफ से multiply कर देना तो इसका एंसर आपको मिल जाए एक साइस 7.3 कोशन नंबर देरका है टू इन ए लेबरेटरी एक लेबरेटरी है साइस का वे लेबरेटरी होता जोगी आपके कि दा काउंट ओफ लेक्टीरिया तो वहाँ पर बैक्टीरिया काउंट किया गया कि सर्टन एक्स्ट्रीमेंट वाज इंक्रीज एट 2.5 परसेंट पर आवर मतलब वहाँ पर ऐसा मैसूस किया गया कि वन आवर के अंदर 2.5 परसेंट बैक्टीरिया इंक्रीज होते बढ़ जाते बैक्टीरिया बढ़ रहे है तो पर पाइंट की रेट से बढ़ रहा है तो हमें बताना है कि तो और में कितना बड़ीका हमें बताना है काउंट वाज इनिश्यली 5,6,000 मतलब हमने अभी काउंट किया तो 5,6,000 है तो बताना है कि टू आउर्स के बाद क्या होगा तो दो को ज्यान दना यहां पर लिखेंगे हम बैक्टीरिया अब यहां पर लिखावाया इनिश्यली काउंट इनिश्यली अभी कहँगा हमने है अभी आप काउंट करते हो तो आको मिलता है 5,6,000 को आप यह इंक्रीज हो रहा है वैक्तिरिया इंक्रीज हो रहे है वैक्तिरिया और इंक्रीज रहा है इंक्रीज online मतलब है इच आवर वन आवर में तू पाइंट पाइप इंक्रीज हो रहा है तो हमें बता हर अ 누 صत हूआप। हमैं फाइंड करना है ऐपेटीरिया अ फाल का को आ होगी की तू अवर थू आवर्षक के बाद मैं कितना होगा यह मैं क्या क्या करना है फाइंड करना तो पहले का दे रहा है बदलब पी जीरो दे रहा है और पी वन क्या करना है आपको फाइंड करने और यहां पर रेट दे रहा है आपके 2.5% 2.5% पर आवर के इसाफ से यह बढ़ रहा है अब हमारे पास पहले का टाइम देर का बात का वेलियों में क्या करना है फाइंड करना है वह फर्मुला लगाई है जो आपने क्रूशन नमर बन में लगा है अब फर्मुला क्या है पर्मुला है आपका यह वाला पी वन इस इकल टू पी जिरो इन्टू वन प्लस आर अपोन अंड्रेड की पावर जो है वो है आपके आइंग स्वाल करते है जो पी वन तो मैं फाइंड करना है पी जिरो अमारे पास देर का फाइव प्लैट 6,000 पी वन मतलब फाइंड करना वन प्लस वो आर है आपका देर का है 2.5 अपन हंड्रेड और ताइम है वो देर का है आपके क्यों आवर्स का अब यहां पर लिखने वाले है अगर यह 100 अगर यह 100 प्लस 2.5 करेंगे तो यह वता आपके 102.5 अपॉन 100 अगर यह 100 तो यह भी 100 100 में 2.5 एड कर लेंगे इधर भी ऐसा है सेव अब यहां पर दो हो यह पोईंट पो अठाएंगे लगेगा 0 पोईंट पो अठाया लगे आपके 302 30 हो गया आपके यह पर देते हैं यह यह जाता है आपके 25 का दिवाईट पहले जाएगा फोर टाइम तो में जाएगा नहीं जीरो टाइम और फिर जाएगा आपके 5 तैम पहले जाएगा 24 जाएगा फिछे टू बचेगा 5 लग जाएगा 41 टाइम जाएगा इदर जाएगा आपके 40 तैम और 5 का डिवाइड आप 4 यहां पर दे सकते हो तहीं तो डाइट मल्टिप्लाइ करना यह नमबर हमारे पास है 506 हमारे पास है 1025 हमारे पास है 41 और हमारे डिवाइड गरना है 40 टीवाटर जाएगा निया वाला नमबर में कुष से कट सकता है तो तू से काटा है तू से जाएगा 20, 2 से जाएगा 25 and 3, फिर 5 से जाएगा, 2 टाइम, 0 टाइम, 5 टाइम, और यह जाएगा आपके 4 टाइम, इन तीनों को मल्टिप्लाई करके आपको क्या करना है, 4 का डिवाइट करना है, करते हैं लों, 4 से डिवाइट, 253 को मल्टिप्लाई करना है, आपको 205 से, फिर मल्टिप्लाई करना है, 41 से, फिर आपको डिवाइट करना है, 4 का, तो यह आता है, आपके 531616.25, जिसको हम ऐसे लिख सकते हैं, केवल यह वाला लिखेंगे तो भी चलेगा, तो यह पॉइंट में 5 ज्यादा हो, तो बैक्टिर बढ़ा देगे, बैक्टिरिया कभी पॉइंट में होते नहीं, यही क्या हो जाएगा, हमारे क्वेशन का, एंस, एक साई 7.3, क्वेशन नुम्बर देरका है 3, इस्पूटर वाज बाहुत एट 42,000, हमने एक पूटर पर्चेस किया है, उसका जो वैल्यू है, वो है, डेप् परण, डेप्रिशेशन का मतलब होता है, वैल्यू कम होना, इसको हिंदि में बोलता है, हाश, डेप्रिशेट होना, वैल्यू के जो भी वैल्यू है, कमी आना, मतलब आपने शूटर लिया, अगर आप एक साल चलाओगे, उसकी जो पहले वैल्यू थी, इस्टर्टिंग की, ऊस वैल्यू में क्या ये, कमी आएगी, जो वैल्यू है, वो डिक्रील होगा, कितना परिट होगा? 8% पर एंट्ट्रीज होगा, और हमारे पास टाइम देर का एक साल का, तुमें बताना है, find value after one year, एक साल के बाद value क्या होगा, after value हमें क्या करना है, find करना थे हमें यहाप प हमने इसको purchased किया है एट रुपीज 42,000 हमने एक scooter purchase किया है 42,000 किस पर लग रहा है depreciation लग रहा है इस पर आते लग रहा है depreciation depreciation कि इतना लग रहा है dew inclusion 8% per 2005 आजए youtubers ऐग और यहां पर deferrition आपते लग रहा है अब हमेंस्में फाइंड क्या करना है हमेंंस करना है कि हमें क्या होगा एक साल के बाद इसका वैलूद क्या होगा हमें बताना है यहां पर हमें बताना है find value हमें क्या find करना है value of after one year एक साल के बार इसका value क्या होगा यह हमें find गाना इसका मतलब जो value हमारे पास है वो before value है तो मतलब यह वाला हमारे पास है P0 और यह जो हमें find करना है वो है आपका P1 और यह है आपका rate और time हमारे पास हमें यह पर लगाना है formula formula आपका यह लगता है P1 is equal to P0 into 1 plus R upon 100 की power आजाएगी यहां पर आपके time आप चाहोगा तो डारेक्ट भी क्यों सकते हो सिद्धा इसका 8 फ्रेंट निकालो काम बन जाए और यहां पर आपके rate depreciation हो रहा है मतलब यहां पर आपके माइनस आएगा क्योंकि value माइनस हो रहा है तो माइनस आएगा इसका थोड़ा आपको ध्यान रखना है अब दो अब रेट हमारे पास दे रहा है 8% अपन 100 और टाइम दे रहा है आपके वन यह अब यहां करते हैं 42,000 इंटू अगर यह 100 तो यह भी 100 100-8 करेंगे तो 100 में से 8 जाएगा 92 यह आएगा 92 अपन 100 अब हम क्या करेंगे इन दोनों जिर्यों को आपस में कैंसिल करेंगे और हमें क्या करना है 420 को multiply करना है 92 अगर इन दोनों को आप multiply करते हो simple सा अपाल लोग यहां पर आएगा 042 का डबल 84 एट आएगा फिर हमें है 420 को multiply करना है 92 तो यह आएगा आपके 3864 जीटो और यह आएगा इसका जैंसर अगर्ट